हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप लोग आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ कीमा मेथी की रेसीपी बहुत इजी रेसीपी है आप एक बार ज़रू ट्राइ कीजिए तो चलिए हमें इसके लिए क्या-क्या चाहिए देख लेते हैं इसके लिए हम एक कढ़ाई लेंगे दो चमच तेल डालेंगे तेल गरम होने के बाद 200 ग्राम प्यास डालेंगे इसको हम हलका सा भून लेंगे ये देखिए इसको हमने भून लिया है एक बड़ा चमच अध्रक लसन का पेस्ट डालेंगे एक बड़ा चमच मिर्च पौड़ डालेंगे एक बड़ा चमच धन्या पड़र दालेंगे एक छोटा चमच हल्दी पड़र दालेंगे एक बड़ा चमच नमक दालेंगे नमक हम टेस्ट के हिसाब से दालेंगे इन सब को अच्छे से मिक्स कर लेंगे 500 ग्राम मशीन का कुटा हुआ कीमा दालेंगे आप मोटा कुटा हुआ भी ले सकते हैं इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसको हम 2-3 मिनिट तक भून लेंगे तीन मिनिट हो गए है अब हम इसमें 200 ग्राम मेथी दालेंगे इसको हमने अच्छे से धोकर काट लिया है इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब हम इसमें एक ग्लास पानी दालेंगे कीमे को सॉफ्ट होने तक धक कर पका लेंगे और बीच बीच में चेक करते रहेंगे ये देखे कीमा सॉफ्ट हो गया है थोड़ा सा बारी कटा हुआ धन्या दालेंगे 4-5 हरी मेश दालेंगे एक चमच गरम मसाला दालेंगे इसको हम मिक्स कर लेंगे अब हम इसको 2-3 मिनट तक धक कर और पका लेंगे ये देखे 3 मिनट हो गए हैं और हमारी मेथी कीमा की रेसिपी तयार है बहुत इजी और टेस्टी रेसिपी है आप एक बार जरूर ट्राइ कीजिए आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी कॉमेंट करके जरूर बताईए हमारे चैनल इंडियन जाएका को सब्सक्राइब कीजिए आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो अपने फ्रेंड्स सक जरूर शेय कीजिए तो चलिए फिर मिलते हैं अगली वीडियो में